यूपी विधानसवा चुनाओं से पहले शिक्षक अभ्यरतियों ने नौकरी की मांग को लेकर जम कर हंगामा किया था पुरे प्रदेश भर में अभ्यरतियों ने प्रदेशन किया था और कई बार उनको पुलिस की लाटियां भी खानी पड़ी थी एक बार फिर उत्रप्रदेश में बीजेपी सरकार बनते ही शिक्षक अभ्यरतियों ने प्रदेशन करना शुलू कर दिया है आज एक बार फिर लगनोवे आड़ सट सो पदो पर निव्टी की मांग करने आए अब्यर्तियों ने भाजपा कारेले का गेराफ किया अब्यर्ति गुहार लगा रहे थे कि किसी जिम्मेदार विक्ती से उनकी मुलकात कराई जाए ताकि वह अपनी बात रख सके मुलकात तो नहीं भी मौके पर मौझूद महिला पुलिस कर्मियों ने उनकी साथ बरबरता की मासूम बच्चे के साथ धक्का मुकी और उनकी मां के पेट पर लाग मार दी यह नजारा था बीजेपी कारेले का जहाँ पर रोजगार मांग में आये महिलाओ के साथ पुलिस कर्मियों ने ऐसा विभार किया तस्वीरे भी आपको हम दिखा रहे पुलहतर हजार शिक्षक भरती में अलसर सोट सीटों की मांग को लेकर जो अभियर्थी लगातार पिछले साथ से आठ मेहने इको गाडम ने प्रदर्शन कर रहे थे चुराओं से ठीक पहले इनको आश्वासन दिया गया था कि चुराओं के बाद आपको अलसर्ट सोटों पर रोजगार मिल जाएगा आज उन्हों अभियत के लिए पार्पाटी कारिया एक घ्राओं किया तर्फिर हम आपको दिखा रहे हैं यहां पर अलसर्ट सो सीटों के लिए जो अभियर्थी व्रोट प्रदर्शन करने आए पुलिस के साथ उनकी किस तरके से लोग हुई इस नगाता ह zwy जो से अच झाल स्वाटि पाटी करिया पर तो ऑश्रट सो पदों पर मांग कर रहें थे रौजगारं की नियुक्ति पत्र की मांग कर रहे हैं उनके साथ पुलिस की किस तरके से बर्बरता हो रही है वह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं पीजेपी कार्याले आई तिंग क्या हुआ थे अर्फर्सों की नियुक्ति पत्र के लिए उस पर नियुक्ति पत्र के लिए अरे प्रा किना सबस्त्र कर रहे हैं